Hey everyone, welcome to Unacademy and I hope you are doing absolutely awesome. उम्मीद करता हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं हूं आपका दोस्त, आपका एजुकेटर Aman Sharma. आज के सुपर लेक्चर के अंदर सुपर टॉपिक है आप लोगों के लिए National Strategy for Financial Inclusion 2019 to 2024, which is recently launched by Reserve Bank of India. RBI ने लॉन्च की है National Strategy for Financial Inclusion 2019 से 2024 वाले टेन्योर के लिए। ये टॉपिक हमारे जीएस पेपर नंबर 3 के लिए इंपॉर्टेंट है। एंड गाइस, अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं प्रीलिम्स 2020 की, so if you are preparing for prelims 2020, ये टॉपिक आप लोगों के लिए सुपर रेलिवेंट टॉपिक है। इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले सवाल आता है कि ये Financial Inclusion, इसका मतलब क्या होता है? What is the meaning of financial inclusion? Financial inclusion का मतलब होता है कि यहाँ पर फाइनेंस से रिलेटेड जो प्रोडक्ट्स हैं एज वेल एज जो सर्विसेज हैं वो अफोर्डेबल, इजी, चीप, मीडियम से मैक्सिमम पॉपुलेशन को मिल सके, फाइनेंशियली हम लोग इंक्लूड कर सकें हमारे देश के हर एक नागरिक को। जब ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान आया था उसके अंदर one of the main focus financial inclusion पे था, एज वेल एज 2014 के अंदर फिफ्टींथ ऑफ अगस्त 2014 प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी अपनी स्पीच के अंदर जिक्र किया था Financial Inclusion का और लॉन्च किया था प्रधानमंत्री जन धन योजना को। बात करेंगे RBI की स्ट्रेटेजी फॉर Financial Inclusion के बारे में। स्टार्ट करने से पहले गाइस मैं आपको बता दूं, I am the educator on Unacademy plus platform जो आप लोगों के लिए डेली Current Affairs शो लेकर आता है। आप लोग भी मेरे डेली Current Affairs शो में मेरे साथ जुड़ सकते हैं। जुड़ने के लिए you need to subscribe to the Unacademy plus subscription. तो आप लोगों को चाहिए एक्स्ट्रा डिस्काउंट unacademy के प्लस Subscription के अंदर, तो आप लोग इस डिस्काउंट कोड, रेफरल कोड को यूज करना बिल्कुल मत भूलना, ठीक है। ये एक तरीके का कूपन है, this is like a coupon. Coupon का इस्तेमाल करो, amanSyt10 पाओ एक्स्ट्रा डिस्काउंट, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। National Strategy for Financial Inclusion क्या है ये? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने यहाँ पर प्लान की national strategy for financial inclusion period आपको पता होना चाहिए 2019 से 2024 वाला जो पीरियड है उसके लिए। एक एम्बिशियस स्ट्रेटेजी है जिसका मेन मकसद है कि हम ऐसा इकोसिस्टम, ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट कर दें जहां पर डिजिटल फाइनेंशियल सर्विसेज को हम लोग पहुंचा सकें टीयर 2 और टीयर 6 सिटीज के अंदर, टीयर 2 और टीयर 6 सिटीज के अंदर पहुंचा सकें। गाइस ये जो टीयर सिटीज है ना, ये डिफाइंड होती हैं on the basis of population, on the basis of population कि किस सिटी में कितनी जनसंख्या है। और टीयर 2 और टीयर 6 जो सेंटर्स हैं वहां पर हम लोग बेटर इंफ्रास्ट्रक्चर लेकर आएंगे जिससे ये जो सिटीज हैं ये लेस कैश सोसाइटी की तरफ आगे बढ़ सकें बाय मार्च 2022, मार्च 2022 तक जो टीयर 2 टीयर 6 सिटीज हैं वो लेस कैश सोसाइटी की तरफ आगे बढ़ जाएंगी। Financial inclusion is the key driver of economic growth. वैसे भी आजकल इकोनॉमिक ग्रोथ 4.5 के अराउंड चल रही है, तो अगर उसे बढ़ाना है तो यहाँ पर Financial Inclusion की मदद लेनी पड़ेगी, लेस कैश इकोनॉमिक की मदद लेनी पड़ेगी, क्योंकि लोग कैश में डील करते हैं, टैक्स रिवेन्यू कम हो जाता है, तो ये मेन चीज है, ठीक है। और पॉवर्टी एलिविएशन में भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है Financial Inclusion का। Guys just see this thing, अभी मैंने आपको बताया कि पॉपुलेशन के बेसिस पे हम लोग यहाँ पर डिवाइड करते हैं। तो टीयर 1 सिटीज में कौन कौन सी सिटीज आती हैं जहां पर 1 लाख से ज्यादा की पॉपुलेशन रहती है। टीयर 2 में 50,000 से लेकर 1 लाख तक की पॉपुलेशन जहां पे आती है। टीयर 3 में 20,000 से लेकर 50,000 तक की आती है। टीयर 4 में 10,000 से 20,000, टीयर 5 में 5,000 से 10,000 और टीयर 6 में लेस देन 5,000। तो यहाँ पर टारगेट अभी टीयर 2 और टीयर 6 वाले सेंटर्स को किया जा रहा है। So guys it is an ambitious strategy जिसका मेन मकसद है इकोसिस्टम को डेवलप करना टीयर 2 और टीयर 6 सेंटर्स के अंदर। अब गाइस हम कोई भी यहाँ पर स्ट्रेटेजी लेकर आते हैं तो स्ट्रेटेजी की होती है विजन, कि वो अपनी दृष्टि क्या रख रही है, किन चीजों को वो अचीव करने की कोशिश कर रही है। तो गाइस विजन है हम लोगों को financially aware and empowered India बनाना है। Remember this, this thing you need to remember कि क्या बना रहे हैं हम लोग, फाइनेंशियली अवेयर, लोगों में जागरूकता फैला रहे हैं, ओके, और यहाँ पर लोगों को एम्पावर कर रहे हैं। तो जागरूकता और एम्पावरमेंट।
ये दो, दोनों यहाँ पर मकसद है National Strategy के। ऑब्जेक्टिव क्या है? लोगों को अवेयर करना, लोगों को एजुकेट करना, खासकर कंज्यूमर्स को ना। फाइनेंशियल सर्विसेज अगर मैं अवेल करता हूँ बैंक से तो मैं बैंक का कंज्यूमर हूँ, या जैसे इंश्योरेंस सेक्टर है ना, वो भी एक तरीके की फाइनेंशियल सर्विसेज है, तो उनके लिए भी आप सब लोग कंज्यूमर हैं। ओके, जब फाइनेंशियल सर्विसेज हो and you need to make available various type of products and their features, और आपको कंज्यूमर को अपने प्रोडक्ट्स के बारे में, फीचर्स के बारे में सारी जानकारी देनी है। टारगेट यहाँ पर सेट किया गया है कि every willing and eligible adult, जो लोग चाहते हैं और जो लोग एलिजिबल हैं और जो लोग एनरोल्ड हैं पहले ही प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत, उनको एनरोल किया जाएगा under an insurance scheme and a pension scheme by March 2020। तो मार्च 2020 तक जो लोग जनधन योजना के लिए एलिजिबल हैं या पहले से एनरोल्ड हैं, उनको टारगेट किया जा रहा है कि वो इंश्योरेंस वाली सर्विसेज का फायदा उठा सकें, पेंशन सर्विसेज का फायदा उठा सकें। बाय मार्च 2020 उनको एनरोल करा दिया जाएगा। तो ये एक मेन मकसद है यहाँ पर National Strategy का। इसके साथ साथ change attitude to translate knowledge into behaviour, consumers को ये समझाना कि उनके राइट्स क्या हैं, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है as a client of financial services. तो इसका भी ध्यान रखा गया है। कुछ लोगों को समझ नहीं आता कि बीइंग अ कंज्यूमर उनकी भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, उनको भी समझाया जाए। ठीक है, यहाँ पर जो बैंकिंग आउटलेट्स हैं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इस पॉइंट से ही Financial Inclusion का जो रास्ता है वो चालू होता है कि जो बैंकिंग आउटलेट्स हैं वो प्रोवाइड करेंगे बैंकिंग असेस हर एक विलेज को विद इन 5 किलोमीटर रेडियस और अ हैमलेट ऑफ 500 हाउस होल्ड। हर एक 500 हाउस होल्ड के लिए एक यहाँ पर बैंक ब्रांच होनी चाहिए या हर 5 किलोमीटर के अंदर एक बैंक ब्रांच होनी चाहिए। इंश्योर कर रहे हैं कि every adult had access to a financial services that are providers through a mobile device by March 2024। उन सारी की सारी सर्विसेज जो कि मोबाइल डिवाइस के थ्रू आप लोग असेस कर सकते हो, पूरे देश में हर एक एडल्ट को उसको यूज करना, उसको इस्तेमाल करना, उसका फायदा मिलना मार्च 2024 तक हो जाना चाहिए। ये है National Strategy for Financial Inclusion। अब इसके अंदर स्टेक होल्डर्स कौन-कौन होंगे? ओके, कुछ इंडिकेटिव लिस्ट हमारे सामने आई है। जैसे आप लोग देखो फाइनेंशियल कंज्यूमर्स हैं, फाइनेंशियल मार्केट प्लेयर्स हैं जैसे एनबीएफसीज हैं, शैडो बैंक्स हैं हमारे, है ना, एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं, एनजीओज हैं, फाइनेंशियल सेक्टर रेगुलेटर्स हैं। ये स्टेक होल्डर्स के रूप में काम करेंगे या मल्टीलेटरल इंटरनेशनल प्लेयर्स हैं, ये मदद करेंगे लोगों को अवेयर कराने में, लोगों को उनके राइट समझाने में। ओके, जो हमारी National Strategy का मेन मकसद है, ये बताया ना मेन मकसद, अवेयर कराना और एम्पावर कराना। तो ये स्टेक होल्डर्स यहाँ पे उन सारी की सारी चीजों में मदद करेंगे।
अब यहाँ पर सिग्निफिकेंस क्या है इस पूरी स्ट्रेटेजी की? देखो भाई, यहाँ जो हम लोग स्टेप्स ले रहे हैं वो हमें ज़रूरत है अगर हम लोग हमारे देश में डिजिटल फाइनेंशियल सर्विसेज को बेहतर बनाना चाहते हैं। उसके अंदर आपको अवेयरनेस करनी पड़ेगी, आपको लोगों को सिखाना पड़ेगा कि डिजिटल मीडियम को कैसे यूज़ करते हैं, ट्रांजैक्शन कैसे कैसे करते हैं, और यहाँ पर आपको हम लोगों को साइबर सिक्योरिटी भी देनी होगी। यहाँ पर आप लोगों को हमें साइबर सिक्योरिटी भी देनी होगी। There is a need to develop a sector specific action plan. हम लोग यहाँ पर सेक्टर स्पेसिफिक एक्शन प्लान बनाए, जैसे बैंकिंग के लिए बना रहे हैं, या इंश्योरेंस के लिए बना रहे हैं, या पेंशन सेक्टर के बना रहे हैं, और जो टारगेट है उनको मॉनिटर करें अच्छी तरीके से, टारगेट कैसे अचीव हो रहे हैं उन चीज़ों को रिव्यू किया जाए, रेगुलेटरी मैकेनिज्म आए। गाइस करंटली जो फाइनेंशियल इंक्लूजन पॉलिसीज है they are targeted towards specific sectors. जैसे यहाँ पर स्मॉल एंड मीडियम बिजनेसेस के बारे में बात करें, एग्रीकल्चर, स्पेसिफिक रीजन्स है ना, या एस्पिरेंट डिस्ट्रिक्ट्स, उन्हीं के ऊपर फोकस करती है। और भी ज़्यादा हम लोगों को यहाँ पर फोकस करने की ज़रूरत है। तो ये है national strategy for financial inclusion की सिग्निफिकेंस। ओके गाइस, ये जो स्ट्रेटेजी हमारे सामने आई है वो एक और चीज़ के बारे में बात करती है। This is known as public credit registry. Super important topic है। ये टॉपिक अकेले भी आपसे प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। पब्लिक क्रेडिट रजिस्ट्री बोला गया national strategy for financial inclusion के अंदर कि मार्च 2022 तक पब्लिक क्रेडिट रजिस्ट्री यहाँ पर फुल्ली ऑपरेशनलाइज हो जाएगी। ओके, इसकी मदद से क्या होता है, जो फाइनेंशियल एंटिटीज होती हैं they could leverage it for assessing credit proposal. मान लो कि अगर कोई व्यक्ति, ओके, चलो इसकी स्लाइड लेते हैं, public credit registry system PCR के अंदर हम लोग क्या बना रहे हैं, we are making a database. हम लोग एक डेटाबेस क्रिएट कर रहे हैं जिसके अंदर उस आस मतलब किसी का भी नाम है और वो जिन जिन इंस्टीट्यूशन से यहाँ पर क्रेडिट ले रहा है उनके नाम। अब मान लो ये अगर क्रेडिट लेने किसी और दूसरे इंस्टीट्यूशन के पास जाता है तो उस इंस्टीट्यूशन को पहले से ही ये वाली लिस्ट पता होगी कि इस व्यक्ति ने पहले और किन किन लोगों से यहाँ पर लेंडिंग ले रखी है। तो अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज इसकी वजह से क्या होता है, हम असेस कर सकते हैं, एनपीए को भी बचा सकते हैं। तो ये एक तरीके का एक्सटेंसिव डेटाबेस है क्रेडिट इंफॉर्मेशन का बोरोवर की। ओके, बोरोवर की क्रेडिट इंफॉर्मेशन का एक डेटाबेस है। Okay, that is accessible to all lending and credit decision making institution.
उनके लिए अवेलेबल होगा। जो पीसीआर होगा ये सिंगल पॉइंट मैंडेटरी रिपोर्टिंग होगा सारी की सारी इंफॉर्मेशन का, जो कि लोन से लिंक करेंगे। पीसीआर कैप्चर करेगा वो सारी की सारी relevant information about a borrower कि वो कौन कौन से बोरोइंग प्रोडक्ट यूज कर रहा है, चाहे वो बॉन्ड्स हैं, है ना, बाकी सारी चीजें हैं। साथ ही PCR will serve as a registry of all credit agreements. जितने भी क्रेडिट एग्रीमेंट हैं देश के अंदर उनकी रजिस्ट्री के रूप में भी पीसीआर काम करेगा। ओके, और यहाँ पर इंडियन इंस्टीट्यूशन अगर किसी कंपनी को लेंड करती है उसके बारे में इंफॉर्मेशन, इंडिविजुअल के बारे में इंफॉर्मेशन सब पीसीआर के अंदर आ जाएगी। तो ये है सिग्निफिकेंस पीसीआर की। नाउ गाइस, इससे रिलेटेड यहाँ पर जो वाई एम देवस्थले कमेटी थी जो RBI ने सेटअप की थी, उसने अपनी रिपोर्ट के अंदर पहली बार सजेस्ट किया था कि हम हमारे देश में पब्लिक क्रेडिट रजिस्ट्री सिस्टम लेकर आएंगे। इसलिए RBI ने इसको एज एन इंडिपेंडेंट यूनिट के तौर पे प्लान किया है under the Reserve Bank of India. ये था पीसीआर के बारे में और आपका आज का super important topic national strategy for financial inclusion 2019 to 2024। Daily आता हूं आप लोगों के लिए रोज सुबह 10 बजे इतने ही मजेदार टॉपिक लेकर, क्योंकि ये सिंगल सिंगल टॉपिक आपको एक्स्ट्रा बहुत सारे मार्क्स दिलाते हैं। चलिए आज के सेशन को यहीं एंड करते हैं। So love and peace from my side. Thank you for having me here guys and have a great day ahead. Bye bye, take care.